दोनों ही मेंबर हैं प्लेटीहेलमिन्थीस के। प्रिस्टिस कौन सी फिश है ये तो आपको पता होना चाहिए, क्लेस्पर बोलते हैं कॉपुलेटरी ऑर्गन को। नेरिस जो है वो एनिलिडा का मेंबर है। हेलो स्टूडेंट्स, T20 सीरीज में आज हम स्टडी करेंगे topic ANIMAL KINGDOM, COCKROACH and STRUCTURAL ORGANISATION IN ANIMALS का। इन टॉपिक्स को 20 क्वेश्चंस के थ्रू फास्ट फॉरवर्ड हम रिवीजन करेंगे। तो हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 की जब बात करें, एसर्शन और रीजन के जो क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को किस प्रकार सॉल्व आउट करना है ये हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में आप देखिए एसर्शन। एसर्शन है members of phylum Platyhelminthes are called flatworms. Hindi में देखते हैं, संघ प्लेटीहेलमिन्थीस के सदस्यों को चपटे कृमि कहा जाता है। बिल्कुल ठीक है, एसर्शन सही है। रीजन, कारण क्या है, क्यों चपटा कृमि कहते हैं, रीजन देखिएगा। They have dorsoventrally flattened body, because they have dorsoventrally flattened body, यानी कि पृष्ठ और अधर सतह से चपटे होते हैं। लीफ होता है, जैसे लीफ डोर्सल और वेंट्रल सरफेस से फ्लैट होता है, वैसे ही प्लेटीहेलमिन्थीस के मेंबर भी फ्लैट होते हैं, इसलिए इन्हें कहा जाता है फ्लैटवर्म। तो रीजन भी सही है। तो प्लेटीहेलमिन्थीस के मेंबर को फ्लैटवर्म कहा जाता है, बिल्कुल सही। रीजन है, क्यों कहते हैं, बिकॉज ये डोर्सल और वेंट्रल सरफेस से फ्लैट होते हैं, पृष्ठ और अधर सतह से चपटे होते हैं, इसलिए इन्हें फ्लैटवर्म कहा जाता है। एसर्शन और रीजन दोनों ही सही हैं और रीजन एसर्शन को करेक्ट एक्सप्लेन भी कर रहा है। कथन और कारण दोनों ही सही हैं और कारण कथन को पूर्ण तरह से परिभाषित भी कर रहा है। तो इसके लिए आंसर क्या जाना चाहिए हमारा, देखिए, both assertion and reason are true and reason is a correct explanation of A, यानी कि आंसर हमारा जाएगा 1। एसर्शन रीजन दोनों सही है और रीजन एसर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर रहेगा 1। Okay, next question, question number 2। Question number 2 की जब हम बात कर रहे हैं, which of the following character is not true for given figure. दो फिगर यहां दिखे गए हैं, ये जो फिगर है इसके लिए कौन सा इनमें से स्टेटमेंट सही नहीं है, इसकी हमें बात करनी है। फिगर ए और फिगर बी। फिगर ए ये फैशियोला हिपेटिका का है और फिगर बी टीनिया सोलियम का है।
अब इन दोनों के लिए देखते हैं, क्योंकि आपको पता है दोनों ही किसके मेंबर हैं, दोनों ही मेंबर हैं प्लेटीहेलमिन्थीस के। प्लेटीहेलमिन्थीस के मेंबर्स हैं तो उनके लिए क्या ऑप्शन रहेगा देखिएगा। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, yes fertilization is internal. In members में, प्लेटीहेलमिन्थीस के मेंबर्स में फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, बिल्कुल सही बात है, निषेचन आंतरिक होता है, correct. Flame cell help in the osmoregulation and excretion, ज्वाला कोशिकाएं उत्सर्जन और परासरण नियमन में मदद करती हैं, बिल्कुल करती हैं। प्लेटीहेलमिन्थीस के अंदर फ्लेम सेल होती है और ऑस्मोरेगुलेशन और एक्सक्रीशन में हेल्प करती है, यह भी सही है। Development is through many larva stage, Platyhelminthes के जो मेंबर्स हैं उनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है और कई लार्वा स्टेज उनके अंदर प्रेजेंट होती है, तो बिल्कुल सही है, थर्ड ऑप्शन भी यहां पे सही है। Sex are separate, fourth option है सेक्स आर सेपरेट। सेक्स यानी कि लिंग पृथक पृथक होते हैं, नहीं, सेक्स यहां पर हम कहेंगे सेपरेट नहीं होते। सेक्स सेपरेट कहां से स्टार्ट हुआ? सेक्स का सेपरेशन स्टार्ट हुआ है एस्कीहेलमिन्थीस से, प्लेटीहेलमिन्थीस से नहीं हुआ है। यानी कि हम प्लेटीहेलमिन्थीस के लिए ये जो फोर्थ वाला ऑप्शन है ये इनकरेक्ट रहेगा। सेक्स सेपरेट नहीं होते, लिंग पृथक नहीं होते, ठीक है। तो इसने पूछा भी क्या है यहां पर, which of the following is not true, not true पूछा है, तो कौन सा नॉट ट्रू है? फोर्थ। तो सेकंड क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर रहेगा फोर्थ, क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर फोर्थ। क्लियर बच्चों बात? नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं question number three. Question number three की जब हम बात कर रहे हैं, which one of the following option correct for Mollusca, Mollusca के लिए कौन से ऑप्शन इनमें से सही है, इसकी हमें बात करनी है। तो आप देखिए मोलास्का के मेंबर्स के लिए फर्स्ट ऑप्शन है यूजुअली डायोसियस होते हैं, यानी कि मेल फीमेल दोनों सेपरेट होते हैं, बिल्कुल सही है, दोनों डायोसियस हैं, ये मेल फीमेल सेपरेट होते हैं इसमें। ओविपेरस होते हैं, अंडे देते हैं, बिल्कुल सही है, ओविपेरस होते हैं, ये भी सही है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, बिल्कुल मोलास्का के जो मेंबर्स हैं उनमें डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है, अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, ये भी सही है। यानी कि तीनों ही बातें यहां पर हमें सही लग रही है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट भी हम देख लेते हैं अदर ऑप्शंस को। सेकंड ऑप्शन है बायलेटरल सिमेट्री। हाँ, मोलास्का के मेंबर बायलेटरल सिमेट्री हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक भी हैं। सीडो नहीं नहीं, सीडोसिलोमेट नहीं होते, मोलास्का के मेंबर सीडोसिलोमेट नहीं होते। सीडोसिलोमेट कौन से होते हैं? एस्केहेलमिन्थीस के मेंबर्स। सीडोसिलोमेट कौन होता है? ये सीडोसिलोमेट की वजह से ये ऑप्शन गलत हो गया। सीडोसिलोमेट होते हैं एस्केहेलमिन्थीस, ठीक है, तो सीडोसिलोमेट की वजह से ये सेकंड ऑप्शन यहां पे गलत हो गया है। Third option, body is segmented. Mollusca की बॉडी सेगमेंटेड नहीं होती, अनसेगमेंटेड बॉडी होती है मोलास्का की, आपको पता है। तो बॉडी इज सेगमेंटेड, इसकी वजह से ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा हमारा। शरीर खंडित होता नहीं, खंडित नहीं होता, ये ऑप्शन भी गलत हो गया।
फोर्थ ऑप्शन है एक्सक्रीशन थ्रू द नेफ्रिडिया. नहीं, मोलास्का के जो मेंबर्स हैं उनमें एक्सक्रीशन नेफ्रिडिया के थ्रू नहीं होता, ठीक है, तो हम कहेंगे एक्सक्रीशन नेफ्रिडिया के थ्रू नहीं होता, यानी ये भी ऑप्शन यहां पर गलत हो गया है, ठीक है। तो यहां पूछा गया which one of the following option correct, तो करेक्ट की जब हमें बात करनी है, यहां पूछा गया करेक्ट कौन सा है, तो अब आप बताएं, ये तीन तो गलत हो गए, करेक्ट कौन सा हुआ? वन। यूजुअली डायोसियस है, ओविपेरस है और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। क्लियर है बच्चों बात? तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर रहेगा वन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं question number four. Question number four की जब हम बात कर रहे हैं, read the following four statements A to D. A से डी तक जो स्टेटमेंट दिए गए हैं इन्हें हमें रीड करना है और जो क्वेश्चन नीचे पूछा जाएगा उसका हमें रिप्लाई करना है। देखते हैं, annelids possess longitudinal muscles only which help in the locomotion. Annelids के अंदर लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होते हैं ओनली? नहीं, ओनली की वजह से ये ऑप्शन गलत हो गया। ओनली एनेलिडा के अंदर लॉन्गिट्यूडनल एंड सर्कुलर दोनों टाइप के मसल्स होते हैं। अनुदैर्ध्य पेशियां और वृत्ताकार पेशियां दोनों ही पाई जाती हैं एनालिड्स के अंदर। तो ओनली वर्ड जो लगा दिया ना इन्होंने, केवल अनुदैर्ध्य पेशियां पाई जाती, इसकी वजह से ये फर्स्ट ऑप्शन गलत हो जाएगा। ओके, सेकंड ऑप्शन देखते हैं, nephridia do not help in excretion and osmoregulation. Nephridia उत्सर्जन और परासरण नियमन में मदद नहीं करते? नहीं करते हैं, नेफ्रिडिया तो उत्सर्जन और परासरण नियमन में मदद करते हैं, इसने तो लिखा है नहीं करते, डू नॉट हेल्प, नहीं, ये भी गलत हो गया ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन हम देखते हैं, close type circulatory system is present in annelids. Annelids में क्लोज टाइप का बंद प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है। यस, बिल्कुल सही है। First time close circulatory system develop हुआ किसमें? एनालिड्स के अंदर, बिल्कुल सही बात है ये तो। फोर्थ ऑप्शन हम देखते हैं, members of phylum Annelida are triploblastic. Triploblastic होते हैं, बिल्कुल सही बात है। मेटामेरिकली सेगमेंटेड होते हैं, ये भी सही बात है, मेटामेरिकली सेगमेंटेड होते हैं। एंड एसिलोमेट होते हैं। एनालिडा के मेंबर एसिलोमेट नहीं होते, इसकी वजह से ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। एनालिडा के मेंबर्स जो हैं वो तो सिलोमेट होते हैं। फर्स्ट टाइम ट्रू सिलोम यदि कहीं डेवलप हुआ तो वो कहां डेवलप हुआ है? वो एनालिडा के अंदर डेवलप हुआ है। तो ये तो कह रहे हैं एसिलोमेट है, नहीं, एसिलोमेट की वजह से ये ऑप्शन भी रॉन्ग हो जाएगा। क्लियर बात? तो यहां पर वन ए बी और डी ऑप्शन रॉन्ग है। आंसर कौन सा सही रहेगा? तो हम यहां पर बात कर रहे हैं केवल सी वाला ऑप्शन जो है यहां पर सही रहेगा। ठीक है, तो अब पूछा क्या गया है नीचे क्वेश्चन आप देखिए, how many of the above statements are incorrect. इनमें से कितने कथन गलत हैं? अब गलत कितने हैं आप देखो, वन टू और थ्री, यानी कि थ्री, यानी हमारा आंसर क्या जाएगा? सेकंड। आप देखिए आंसर रहेगा सेकंड, तीन ऑप्शन रॉन्ग है। क्लियर है बात?
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, question number five. Question number five की जब बात करें, कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, इन्हें हमें स्टडी करना है और उसके बाद में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उसको रिप्लाई करना है। देखते हैं, endoskeleton is fully ossified, okay. Warm blooded है, ओके। सेक्स सेपरेट होता है, लिंग पृथक पृथक होते हैं। इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, आंतरिक निषेचन होता है, okay. Heart is four chambered, हृदय चार कक्ष वाला होता है, okay. Digestive tract has additional chamber crop and the gizzard. Alimentary canal में, पाचन पथ में क्रॉप और गिजार्ड दो अतिरिक्त कक्ष पाए जाते हैं, ओके। ये अपन स्टेटमेंट रीड किया। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है ये देखिएगा, which character are belong to the class Aves. Birds के लिए, एव्स के लिए कौन से कैरेक्टर्स यहां पर सही हैं? तो हम देखते हैं पक्षियों के लिए कौन कौन से कैरेक्टर सही हैं। एंडोस्केलेटन फुल्ली ओसिफाइड होता है, यानी अंतःकंकाल पूर्ण रूप से अस्थिल होता है, बिल्कुल सही बात है, अंतःकंकाल अस्थिल होता है, ये सही है। बर्ड्स वार्म ब्लडेड होते हैं, हाँ बिल्कुल बर्ड्स वार्म ब्लडेड हैं, गर्म रुधिरधारी, आपको पता है। फिश, एम्फीबिया और रेप्टाइल्स ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं, जबकि एव्स, बर्ड्स और मैमल्स ये वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। तो हम कह रहे हैं बर्ड्स वार्म ब्लडेड हैं, अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रखते हैं, यस। नेक्स्ट बर्ड्स के लिए है सेक्स आर सेपरेट, बर्ड्स में सेक्स सेपरेट होता है, लिंग पृथक पृथक होते हैं, बिल्कुल मेल अलग है फीमेल अलग है, ये भी सही है। इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है बर्ड्स में, यस, बर्ड्स के अंदर फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, यानी कि थर्ड ऑप्शन भी सही है। Option number four, heart is four chambered, birds के अंदर फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, बिल्कुल सही है। बर्ड्स के अंदर, पक्षियों में चार कक्षीय हृदय पाया जाता है, यह भी सही है। नेक्स्ट है digestive tract has additional chambers the crop and the gizzard. पाचन पथ में क्रॉप और गिजार्ड अतिरिक्त कक्ष पाए जाते हैं, बिल्कुल सही है, ये भी सही है। यानी पक्षियों के लिए तो ये सारे ही सही है। अब ये क्या कह रहा है, पक्षियों के लिए कौन से सही है, तो इसमें वन टू थ्री ओनली नहीं, तो सेकंड थ्री फोर और फाइव ओनली, या वन थ्री फाइव ओनली, या वन टू थ्री फोर फाइव, तो सारे ही सही हैं। यानी आंसर क्या जाएगा हमारे पास में, आंसर जाएगा फोर। तो आप देखिए सभी ऑप्शन सही है तो आंसर क्या रहेगा, फोर। क्लियर है? हर चीज को बारीकी से आप स्टडी करेंगे और उसके बाद में आपको अपने आंसर को क्लिक करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, question number six. Question number six में एसर्शन रीजन वाला क्वेश्चन है, कथन और कारण का। अभी हम देखते हैं सबसे पहले एसर्शन क्या है। Pristis has to swim constantly to avoid the sinking. Pristis कौन सी फिश है ये तो आपको पता होना चाहिए। प्रिस्टिस जो है वो कॉन्ड्रिक्थिस फिशेज से आती है, उपास्थिल मछलियां हैं।
उपास्थिल मछलियों में एयर ब्लैडर नहीं होता, ये आपको पता होना चाहिए। तो Pristis has to swim constantly to avoid sinking. Pristis को डूबने से बचने के लिए नियमित तैरते रहना पड़ता है, बिल्कुल सही है, इसको नियमित तैरते रहना पड़ता है, कंटिन्यू स्विम करती रहती है, ठीक। रीजन क्यों कंटिन्यू स्विम करना है, इसका कारण क्या है? Reason, absence of air bladder leads to the loss of buoyancy in this animal. वायु कोश की अनुपस्थिति से इस जंतु में उत्प्लावकता का अभाव होता है। इनमें एयर ब्लैडर नहीं होता, एयर ब्लैडर नहीं है इसलिए इसको कंटिन्यू स्विम करते रहना पड़ता है। तो बिल्कुल सही है, रीजन भी सही है इसका। तो एसर्शन और रीजन दोनों ही सही है, और रीजन एसर्शन को करेक्ट एक्सप्लेन भी कर रहा है कि प्रिस्टिस कंटिन्यू स्विम कर रही है, क्यों कर रही है? क्योंकि इनके पास एयर ब्लैडर नहीं है, तो बॉयंसी नहीं है इनके पास। तो इसलिए हम कह रहे हैं एसर्शन एंड रीजन, कथन और कारण दोनों ही सही हैं, और कारण कथन को पूर्ण रूप से परिभाषित भी कर रहा है। Assertion and reason both are correct and reason is a correct explanation of assertion. तो आंसर क्या जाएगा देखिए, both assertion and reason are true and the reason is the correct explanation of assertion, यानी कि आंसर रहेगा 1। क्लियर है बच्चों बात? तो देखिएगा आंसर रहेगा, क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर रहेगा 1। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 7, read the following statements from A to D. कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं ए से डी के लिए, इनकी हमें बात करनी है। All animals are ectoparasite on a few fishes, okay. सभी प्राणी कुछ मछलियों के बाह्य परजीवी हैं, okay. Circular mouth without jaw, बिना जबड़े का वृत्ताकार मुख होता है इनमें, okay. In their body scales and the paired fin are absent, शरीर में शल्क तथा युग्मित पंखों का अभाव होता है, okay. Circulatory system is close type, परिसंचरण तंत्र बंद प्रकार का होता है, ओके। फिर क्वेश्चन क्या पूछा है, this statement are correct for which class, कौन सी क्लास के लिए, किस वर्ग के लिए ये सब सही है। तो अब आप देखिएगा, कॉन्ड्रिक्थिस, ऑस्टियोक्थिस, साइक्लोस्टोमेटा और एम्फीबिया दिया गया है। आपको एक बात ध्यान रखनी है कि कॉन्ड्रिक्थिस और ऑस्टियोक्थिस फिशेज हैं और ये दोनों किसके मेंबर हैं, ग्नेथोस्टोमेटा के। ग्नेथोस्टोमेटा मतलब जॉ प्रेजेंट होते हैं। एम्फीबिया, एम्फीबिया भी ग्नेथोस्टोमेटा का मेंबर है, जॉ प्रेजेंट होते हैं। ये तो क्या कह रहे हैं, विदाउट जॉ, विदाउट जॉ वाले, तो इसमें तो जॉ प्रेजेंट है, इसमें जॉ प्रेजेंट है, इसमें भी जॉ प्रेजेंट है, जॉ किसमें नहीं है? साइक्लोस्टोमेटा में। इनमें जॉ नहीं है। इनमें स्केल्स और पेयर फिन भी एब्सेंट होते हैं, बिल्कुल सही बात है। इनमें सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज टाइप का होता है, बिल्कुल सही है। यानी कि ये सारे, ये एक्टोपैरासाइट है फिशेस के, सारे जो यहाँ पर ऑप्शन है वो सही बैठ रहे हैं किसके लिए? साइक्लोस्टोमेटा के लिए। इसलिए आंसर क्या जाना चाहिए हमारा? साइक्लोस्टोमेटा। अब तो आप याद सारे आपको याद नहीं है तो आप एक से भी कर सकते हैं। Circular mouth without jaw, without jaw कौन सा रहेगा? तो कॉन्ड्रोक्थीज, ऑस्टियोक्थीज, एम्फीबिया, ये सब तो जॉ वाले हैं, इनमें तो जबड़े होते हैं, जबड़े नहीं होते, जॉ नहीं है किसमें? साइक्लोस्टोमेटा में। तो हमारा आंसर क्या जाएगा? साइक्लोस्टोमेटा। तो कई बार यदि सारे याद नहीं हो तो एक से भी आप क्वेश्चन को सॉल्व आउट कर सकते हैं। क्लियर है? तो इसका क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर रहेगा third, Cyclostomata. Clear? Okay, next question number eight. Question number eight की जब हम बात करें, read the following match about the phylum and its one character. संघ एवं इसके एक लक्षण के संबंध में दिए गए कथनों को पढ़िए। ठीक है, Annelida, Annelida first time true coelom present in them. Okay, बिल्कुल सही बात है। फर्स्ट टाइम सिलोम किसमें डेवलप हुई थी? एनालिडा में। तो एनालिडा में सबसे पहले कैविटी यानी सिलोम का फॉर्मेशन हुआ था, तो बिल्कुल सही है, एनालिडा फर्स्ट टाइम सिलोम यहां डेवलप हुई है, प्रथम बार सत्य गुहा यहां उपस्थित है। ओके, स्टेटमेंट सेकंड में देखते हैं, आर्थ्रोपोडा मेटामेरिकली सेगमेंटेड होते हैं विथ हीमोसील। आर्थ्रोपोडा के लिए ये भी सही है, मेटामेरिकली सेगमेंटेड है, हीमोसील यहां होती है, बिल्कुल सही बात है। हीमोसील का मतलब यह है ब्लड जब सिलोम में भर जाता है उसको हम कहते हैं हीमोसील। तो आपको पता है आर्थ्रोपोडा में ओपन सर्कुलेशन है, अब ओपन सर्कुलेशन है तो ब्लड कहाँ फील हो जाएगा? ब्लड फील हो जाता है सिलोम के अंदर, और सिलोम को अपन क्या कहते हैं? हीमोसील कहते हैं। क्लियर? तो आर्थ्रोपोडा के लिए मेटामेरिकली सेगमेंटेड और एनिमल्स विथ हीमोसील, बिल्कुल सही है, आर्थ्रोपोडा के लिए ये स्टेटमेंट सही है। इकाइनोडर्मेटा, थर्ड ऑप्शन में देखो, Echinodermata, Echinodermata have exoskeleton of calcareous ossicles and spines, ये बिल्कुल गलत हो गया। इकाइनोडर्मेटा में एक्सोस्केलेटन नहीं होता, इकाइनोडर्मेटा में तो एंडोस्केलेटन होता है, तो ये तो बिल्कुल गलत हो गया। इकाइनोडर्मेटा में एक्सोस्केलेटन है, इसकी वजह से ये पूरा गलत हो गया। ओके, फोर्थ ऑप्शन है Hemichordata, small worm like marine animals है, बिल्कुल सही है, इस small worm like marine animals है हेमिकोडेट्स विथ ट्रू नोटोकोड, इनमें वास्तविक नोटोकोड पाई जाती है, नहीं, इनके अंदर वास्तविक नोटोकोड नहीं होती, सत्य नोटोकोड नहीं है यहां पर, यहां तो फॉल्स नोटोकोड है, या ऐसा कहें नोटोकोड जैसी एक स्ट्रक्चर है, बकल डाइवर्टिकुलम या स्टोमोकोड कहा जाता है जिसे, तो ये तो ऑप्शन रॉन्ग हो गया हेमिकोडेटा का। वॉर्म लाइक एनिमल है, ये तो सही है, पर किसकी वजह से रॉन्ग हो गया? ट्रू नोटोकोड की वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो गया, इनमें ट्रू नोटोकोड नहीं होती। तो फोर्थ वाला ऑप्शन ट्रू नोटोकोड की वजह से रॉन्ग हो गया, थर्ड वाला ऑप्शन एक्सोस्केलेटन की वजह से रॉन्ग हो गया, फर्स्ट और सेकंड दोनों सही। अब क्या कह रहे हैं देखिए, how many from the above is और are the correct match. Correct match कौन कौन से हैं, सही रूप से मिलान किया गया है किसका? तो देखिए वन एंड टू, दो यहां पर सही रूप से मिलान किया गया है, तो किसमें ऑप्शन आ रहा है ये। तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर हमारे पास रहना चाहिए वन। देखिए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर रहेगा वन। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, एसर्शन और रीजन से रिलेटेड है। देखते हैं, एसर्शन है tendon and ligaments are the example of dense connective tissue. Hindi में देखते हैं, कथन है कंडरा और स्नायु सघन संयोजी ऊतक के उदाहरण है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही बात है। टेंडन और लिगामेंट डेंस कनेक्टिव टिश्यू के सघन संयोजी ऊतक के एग्जाम्पल है, बिल्कुल सही बात है ये तो। Reason, in tendon and ligament amount of matrix is more than the amount of fibres. नहीं नहीं, ये गलत तो आप डेंस कनेक्टिव टिश्यू कह रहे हो, डेंस का मतलब तो ये हुआ फाइबर ज्यादा है मैट्रिक्स कम है। डेंस का मतलब क्या हुआ, फाइबर ज्यादा मैट्रिक्स कम, पर ये तो उल्टा बोल रहा है कि डेंस कनेक्टिव टिश्यू है, ये तो सही है। रीजन क्या बोल रहा है, in tendon and ligament amount of matrix is more, no no, amount of matrix is less and amount of fibre is more. ये इसकी वजह से गलत हो गया, रीजन यहां पर रॉन्ग है। एसर्शन सही है पर रीजन सही नहीं है। समझ में आ रही है बात बच्चों? तो यहां पर इसके लिए ऑप्शन क्या जाना चाहिए हमारे पास में, एसर्शन करेक्ट है पर रीजन यहां पे फॉल्स है। तो अपने को यहां पर देखना है आंसर क्या जाएगा, बताइए। आंसर जाएगा third, A is correct and R is incorrect, यानी कि ऑप्शन यहां पर रहेगा थर्ड, थर्ड ऑप्शन यहां पर रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर क्या जाएगा, थर्ड आंसर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन की जब हम बात करें, identify the correct statement regarding the given figure. ये दो फिगर दिए गए हैं, इसके बारे में कुछ यहां पर मेंशन किया गया है स्टेटमेंट। अब वो सही है या नहीं पहले तो ये देखते हैं। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए ये जो फर्स्ट डायग्राम में स्क्लेरोडॉन का है, सेकंड लिखा है प्रिस्टिस। स्क्लेरोडॉन और प्रिस्टिस दोनों ही कॉन्ड्रिक्थिस फिशेस है, उपास्थिल मछलियां हैं। अब उपास्थिल मछलियां या कॉन्ड्रिक्थिस फिशेस के लिए क्या सही है क्या गलत है, इसकी हमें बात करनी है। तो यहां पर देखते हैं, करेक्ट पूछा है, इन दोनों के लिए करेक्ट क्या है, सुनिएगा।
In female pelvic fin bear the clasper. Clasper बोलते हैं कॉपुलेटरी ऑर्गन को, और कॉपुलेटरी ऑर्गन तो किसमें होगा? मेल के अंदर। तो ये तो क्या कह रहा है, in female pelvic fin bear a clasper. Copulatory female के पास कॉपुलेटरी ऑर्गन होता है, क्लेस्पर होता है? नहीं, वो तो मेल के पास होता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या हुआ? रॉन्ग हो गया। सेकंड स्टेटमेंट देखिए, skin is covered by cycloid scales. नहीं, दोनों ये जो है स्क्लोडोन और प्रिस्टीज, ये दोनों फिशेस कॉन्ड्रिक्थिस फिशेस हैं, और कॉन्ड्रिक्थिस फिशेस के अंदर स्केल्स साइक्लोइड नहीं होते, वहां तो प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं, यानी कि सेकंड भी हमारे पास रॉन्ग हुआ। थर्ड की हम बात करें, they are mostly oviparous. No, ये तो कॉन्ड्रिक्थिस फिशेस है, कॉन्ड्रिक्थिस फिशेस तो विविपेरस होती हैं, कॉन्ड्रिक्थिस फिशेस तो विविपेरस होती है, मोस्टली विविपेरस है। ये तो लिख रहा है मोस्टली ओविपेरस, नहीं, ये भी रॉन्ग हो गया। फोर्थ है माउथ इज लोकेटेड वेंट्रली, मुख अधर सतह पर उपस्थित होता है। हाँ, ये वाली बात जो है फोर्थ ऑप्शन इनके लिए सही है। कॉन्ड्रिक्थिस फिशेस जो है, कॉन्ड्रिक्थिस फिशेस के अंदर माउथ वेंट्रली लोकेटेड होता है, बिल्कुल सही है, यानी कि फोर्थ ऑप्शन इसके लिए करेक्ट है। यानी कि टेन का आंसर क्या जाना चाहिए, आप देखिए अब टेन का आंसर जाना चाहिए फोर, तो टेन का आंसर क्या रहेगा, फोर। क्लियर है बच्चों बात? तो ये हमें बात करनी है, ये हमने टेन क्वेश्चंस देखे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, question number eleven, which of the following are correctly matched with respect to their taxonomic classification. Okay, निम्नलिखित में से कौन सा उनके वर्गीय के वर्गीकरण के संबंध में सही ढंग से मेल खाता है? ठीक है, फर्स्ट यहां पे ऑप्शन देखिए, jellyfish, flying fish, devil fish, ये सब फिशेस के अंदर आएंगी। तो ऐसा नहीं है, ये सारी फिशेस नहीं है, फिश लिखा है इसका मतलब फिशेस हो, ऐसा नहीं है। जेलीफिश, जेलीफिश ये तो ऑरिलिया सिलेंट्रेटा का मेंबर है। जेलीफिश को क्या कहते हैं अपन, ऑरिलिया सिलेंट्रेटा का मेंबर है ये तो। फ्लाइंग फिश, हाँ ये एक्चुअल फिश होती है, एक्सोसिटस फ्लाइंग फिश, ये किसका मेंबर है, ऑस्टियोथिस फिशेस का। डेविल फिश, डेविल फिश ये तो मोलास्का का मेंबर है, ऑक्टोपस है ये तो, है ना। तो जेली फिश और डेविल फिश ये दोनों फिशेज नहीं है, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन रॉन्ग हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन हमारे पास में है नेरिस, प्रॉन, स्कॉर्पियन और लोकस्टा, ये सभी आर्थ्रोपोड्स हैं। प्रॉन, स्कॉर्पियन, लोकस्टा ये तो आर्थ्रोपोड है, पर नेरिस आर्थ्रोपोड नहीं है। नेरिस तो एनिलिडा का मेंबर है, ये आर्थ्रोपोडा का मेंबर नहीं है, यानी कि नेरिस की वजह से सेकंड ऑप्शन भी गलत हो गया।
थर्ड ऑप्शन हमारे पास में है डेंटेलियम। डेंटेलियम को हम बोलते हैं टस्क सेल, मोलास्का का मेंबर है। कीटोप्लूरा काइटन, ये भी मोलास्का का मेंबर है। एस्टेरियास स्टारफिश और ऑफियूरा बीटल स्टार, ये दोनों इकाइनोडर्मेटा के मेंबर है। अब ये तो कह रहा है ये चारों ही इकाइनोडर्मेटा के मेंबर है, नहीं, डेंटेलियम और कीटोप्लूरा ये दोनों मेंबर है किसके, मोलास्का के। तो इनकी वजह से एस्टेरियास और ओफियूरा तो इकाइनोडर्मेटा के मेंबर है, पर इन दोनों की वजह से ये थर्ड ऑप्शन भी यहां पर रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि डेंटेलियम और कीटोप्लूरा ये मोलास्का के मेंबर है, एस्टेरियास और ओफियूरा इकाइनोडर्मेटा ये दोनों इकाइनोडर्मेटा है, पर इनकी वजह से ये रॉन्ग हो। फोर्थ ऑप्शन हमारे पास में रहेगा डेल्फिनस, जिसे हम डॉल्फिन कहते हैं, प्लेटिपस ऑर्निथोरिंकस कहते हैं, duckbill platypus, Macropus kangaroo and Balaenoptera blue whale, ये सभी मैमल्स हैं, बिल्कुल सही है। ये जितने भी मेंबर्स हैं डॉल्फिनस, प्लेटिपस, मैक्रोपस, बेलेनोप्टेरा, ये सभी मैमल्स हैं। तो ये फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही है, ये चारों ही जो एनिमल्स हैं ये मैमल्स में इंक्लूड होते हैं। तो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर क्या रहना चाहिए, आप देखिए फोर्थ आंसर आना चाहिए। तो हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर रहेगा 4। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं question number 12, match the following column and select the correct option. निम्नलिखित स्तंभों का मिलान कीजिए तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। Okay, column 1 and column 2। Exocoetus, Exocoetus को बोलते हैं फ्लाइंग फिश। तो एक्सोसीटस को आपको पता है फ्लाइंग फिश कहा जाता है, यानी कि अपना एक का आंसर क्या रहना चाहिए, डी। अब ए का आंसर डी किसमें है, तो आप देखिए ए का आंसर डी 1 में भी है और फोर्थ में भी है, यानी इन दोनों में से कोई एक आंसर आएगा, ये तो अपने को पता लग गया। क्लेरियस, क्लेरियस इसको बोलते हैं कैटफिश, क्लेरियस कैटफिश, मगूर भी कहते हैं इसको अपन, यानी कि सेकंड का आंसर क्या रहेगा, सी। तो सेकंड का सी आ रहा है, तो हम यहाँ पे देखेंगे सेकंड का सी, यहाँ पर भी सेकंड का सी आ रहा है, यानी कि दोनों की प्रोबेबिलिटी बन रही है अभी, तो 1 और 4 दोनों हो सकते हैं, ठीक है। टेरोफाइलम, टेरोफाइलम एंजल फिश कहा जाता है, टेरोफाइलम को अपन कहते हैं एंजल फिश, एंजल फिश कहेंगे, यानी कि थर्ड का ऑप्शन जाना चाहिए बी। अब थर्ड का ऑप्शन बी किसमें जा रहा है, 1 वाले में, यानी कि 1 वाले की प्रोबेबिलिटी ज्यादा बन रही है बी, ठीक है। फोर्थ है प्रिस्टिस, प्रिस्टिस को हम कहते हैं सॉ फिश, प्रिस्टिस को अपन कहेंगे सॉ फिश। तो फोर्थ का ऑप्शन जाएगा ए, तो फोर्थ का ए, यानी कि अब यदि मैच करें तो उसके अकॉर्डिंग आंसर क्या जाना चाहिए हमारे पास में, आंसर जाना चाहिए 1। तो क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर रहेगा 1। क्लियर बच्चों बात? इस प्रकार से मैच करके आप देख सकते हैं। कई बार तो क्या होता है, मैच जब अपन कर रहे हैं तो लास्ट तक अपने को देखना पड़ता है, और कई बार एक यदि मैच हो गया तो उससे भी अपन सॉल्व आउट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन की जब हम बात करें, match the column one with the column two. Column one को कॉलम टू से मिलान कीजिए, सुमेलित कीजिए, देखते हैं। यूरोकोडेट, यूरोकोडेट और ये ऑप्शन दिए गए हैं, notochord extend from head to tail, notochord absent, notochord only in the larval tail. Yes, urochordate के लिए सही रहेगा क्या? यूरोकोडेट का मतलब यूरोकोडेट में नोटोकोड लार्वा की टेल में ही प्रेजेंट होती है, यानी कि ए का आंसर आना चाहिए थर्ड, तो ए का आंसर आना चाहिए थर्ड, तो ए का आंसर थर्ड, ये तो एक में ही आ रहा है, फर्स्ट वाले में, फर्स्ट वाले में ए का थर्ड आंसर आ रहा है, ये तो एक से ही मैच हो गया, तो यानी कि पर फिर भी हम दूसरे और भी मैच करेंगे। Cephalochordate, cephalochordate notochord extend from head to tail, cephalochordate में नोटोकोड परसिस्ट करती है throughout the life and throughout the length, तो cephalochordate notochord extend from head to tail, यानी बी का आंसर रहेगा वन, तो बी का आंसर वन आ रहा है। सी वर्टिब्रेट, वर्टिब्रेट के लिए ऑप्शन अपन देखें, नोटोकोड एब्सेंट या notochord found during embryonic period, तो वर्टिब्रेट के अंदर रहेगा notochord found during embryonic period, यानी सी का आंसर रहेगा फोर, सी का फोर आ रहा है। इनवर्टिब्रेट, इनवर्टिब्रेट में नोटोकोड एब्सेंट होती है, यानी इन डी का आंसर रहेगा टू, तो चारों ही मैच कर लिए अपन ने, तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या रह रहा है वन, यानी कि थर्टीन का आंसर क्या रहेगा वन। अब यूरोकोडेट जब आपने फर्स्ट वाले को मैच किया उसी से आंसर अपना अपने को पता लग गया था, तो कई बार तो आंसर एक से ही पता लग जाता है और कई बार अपने को लास्ट तक चलना होता है। ठीक है बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर रहेगा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number fourteen, read the following statements carefully and answer the question given below. उपरोक्त कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा नीचे पूछे गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। Okay, in reptiles tympanum represent the ear. सरीसृपों में टिम्पेनम कर्ण का प्रतिनिधित्व करते हैं, बिल्कुल सही है। रेप्टाइल्स के अंदर ईयर नहीं होते, ईयर को रिप्रेजेंट करता है कौन? टिम्पेनम, तो बिल्कुल सही है फर्स्ट ऑप्शन। सेकंड ऑप्शन है Chondrichthyes have a gill slits without operculum. Chondrichthyes जो फिशेज हैं उनमें गिल स्लिट्स होते हैं पर ऑपरकुलम नहीं होता, यानी गिल्स नेकेड होते हैं, बिल्कुल सही बात है। कॉन्ड्रिक्थिस में गिल्स नेकेड होते हैं, ऑपरकुलम नहीं होता, बिल्कुल सही है। Osteichthyes do not have air bladder. Osteichthyes में एयर ब्लैडर नहीं होता, नहीं, ऑस्टियोक्थिस में तो एयर ब्लैडर होता है, वायु आशय होता है ऑस्टियोक्थिस के अंदर, तो ऑस्टियोक्थिस में वायु आशय उपस्थित होता है, यस, तो ये तो कह रहा है अनुपस्थित होता है, नहीं। डू नॉट, डू नॉट की वजह से, do not have air bladder, इसकी वजह से ये क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन रॉन्ग हो जाएगा। ऑस्टियोक्थिस में तो एयर ब्लैडर होता है, ठीक है ना, तो इसी ऑप्शन रॉन्ग है। डी ऑप्शन है in amphibia alimentary canal, urinary bladder and reproductive tract open in anus.
नहीं, एनएस की जगह क्या आना चाहिए था? क्लोएका। एम्फीबिया में alimentary canal, urinary bladder and reproductive tract, ये सभी ओपन होती है कहां पर? ये सभी ओपन होती है क्लोएका में, अवस्कर जिसे हम कहते हैं, अवस्कर में ओपन होती है, यानी कि हम बात करेंगे डी ऑप्शन रॉन्ग हो गया। क्लियर? अब क्या कह रहा है, how many of the following option is और आर इनकरेक्ट पूछा है। अब आप बताएं इनकरेक्ट कौन कौन सा है? सीओडी इनकरेक्ट है, सीओडी इनकरेक्ट है, यानी अपना आंसर क्या जाएगा? सेकंड। तो 14 का आंसर रहेगा सेकंड। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 की जब बात करें, which one of the following option are correct for Nereis. Nereis के लिए कौन सा ऑप्शन सही है? नेरीज आपको पता है एनालिडा का मेंबर है, और एनालिडा के मेंबर के लिए हम बात करते हैं, देखते हैं नेरीज बायलेटरल सिमेट्री होता है, द्विपार्श्व सममित होता है, बिल्कुल सही है, बायलेटरल सिमेट्री है। नॉन कॉर्डेट है, बिल्कुल सही है, नॉन कॉर्डेट होता है ये। कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक होती है, नेरीज में पूर्ण पाचन पथ पाया जाता है, बिल्कुल सही है, यानी नेरीज के लिए ये तीनों बातें सही है। ओके, नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, रेडियल सिमेट्री नहीं, नेरीज जो है वो एनालिडा का मेंबर है और एनालिडा में सिमेट्री कैसा होता है? बायलेटरल, यानी कि ये तो बिल्कुल गलत हो गया। नॉन कॉर्डेट, हाँ नेरीज नॉन कॉर्डेट है। इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक नहीं, इनकम्प्लीट नहीं होता, या तो कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक होता है, यानी कि ये दोनों ऑप्शन नेरीज के लिए रॉन्ग हो गए, ये गलत है। नेक्स्ट है नेरीज एसिमेट्रिकल बोर्ड। नेरीज हमने कहा एनालिडा का मेंबर है, उसमें बायलेटरल सिमेट्री होता है, तो इसको देखते ही हम इसको बता देंगे कि ये क्या होगा, स्टेटमेंट रॉन्ग होगा। नेक्स्ट है रेडियल सिमेट्री। अभी हम कह रहे हैं रेडियल सिमेट्री होता ही नहीं है, बायलेटरल सिमेट्री होता है, इसकी वजह से ये भी रॉन्ग हो गया। यानी कि अपने पास आंसर क्या जाना चाहिए, तीन तो रॉन्ग हो गए, यानी आंसर क्या रहेगा, वन, यानी फिफ्टीन का आंसर रहेगा वन। क्लियर बच्चों बात? Okay, next question number sixteen. Question number sixteen की जब हम बात करें, match the column one with column two and choose the correct option. Column one का कॉलम सेकंड से मिलान कीजिए तथा सही विकल्प को चुनिए। Okay, radial symmetry, radial symmetry कौन होते हैं? तो आपको पता है कि रेडियल सिमेट्री पाई जाती है किसके अंदर, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और इकाइनोडर्मेटा के अंदर। इकाइनोडर्मेटा एडल्ट की हम बात करते हैं तो रेडियल सिमेट्री इकाइनोडर्मेटा मिलती है, यानी ए का ऑप्शन रहेगा फोर। ए का फोर किस में आ रहा है आप देखें तो थर्ड और सेकंड, इन दोनों में ए का फोर आ रहा है, यानी सेकंड और थर्ड में से ये एक ऑप्शन होगा यहाँ पर। पहली बात तो ये क्लियर।
नेक्स्ट देखते हैं नॉन कॉर्डेट। अब नॉन कॉर्डेट तो सारे ही हैं, ठीक है, ओके, अभी रुको। नेक्स्ट देखते हैं ओपन सर्कुलेशन। तो ओपन सर्कुलेशन आर्थ्रोपोडा में भी है और इकाइनोडर्मेटा में भी है। अब किसको प्रायोरिटी दें, कोई बात नहीं, फिर देखते हैं। सीडोसिलोमेट, तो सीडोसिलोमेट आपको पता है कि सीडोसिलोमेट होते हैं कौन, एस्केहेलमिन्थीस, यानी डी का आंसर जाना चाहिए वन। तो डी का आंसर वन जा रहा है, इसमें भी डी का आंसर वन, यानी थर्ड और सेकंड दोनों में से एक आंसर रहेगा, ये तो क्लियर हो गया। अब हम देखते हैं ये दोनों तो हो गए ए और डी, बी और सी की बात करते हैं। ओपन सर्कुलेशन किसमें मिलता है, तो हमारे पास आर्थ्रोपोडा एनालिडा दो है। ओपन सर्कुलेशन मिलता है किसमें, आर्थ्रोपोडा में, यानी सी का ऑप्शन जाना चाहिए सेकंड। तो सी का ऑप्शन सेकंड किसमें जा रहा है आप देखें, सी का ऑप्शन सेकंड जा रहा है इसमें, सेकंड वाले में। और अब बचा क्या, नॉन कॉर्डेट, तो नॉन कॉर्डेट किसको बता देंगे अपन, एनालिडा को। अब इसके हिसाब से मैच करें, ए का आंसर क्या रहेगा, ए का फोर, ए का फोर, बी का तो बी का थ्री, बी का थ्री, सी का आंसर रहेगा सेकंड, सी का सेकंड, एंड डी का रहेगा, यहां पर आंसर रहेगा डी का वन, तो डी का वन, यानी कि सिक्सटीन का आंसर क्या जाना चाहिए अपने पास में, सेकंड। तो देखें सिक्सटीन का आंसर सेकंड, क्लियर बच्चों बात। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की जब बात करें, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में हम देखते हैं, consider the following set of animal and choose the option in which all animals belong to the same class. जंतुओं के उपरोक्त समुच्चय को सुमेलित करते हुए एक ही वर्ग में सम्मिलित जंतुओं के लिए सही विकल्प को चुनिए। ठीक है, हम देखते हैं यहाँ कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, एक ही क्लास के अंदर सेम क्लास में कौन कौन से आते हैं देखते हैं। हेमीडेक्टाइलस, वॉल लिजार्ड है ये तो, टेस्टिडो और बुंगेरुस, करेत, बुंगेरुस करेत को बोलते हैं अपन। ये तीनों ही रेप्टाइल्स के मेंबर हैं। ये तीनों ही किसके मेंबर्स हैं, ये तीनों ही रेप्टाइल्स के मेंबर हैं। तो ये तीनों ही रेप्टाइल्स के मेंबर सेम क्लास में आ रहे हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं सेकंड, कॉर्वस, कॉर्वस यानी क्रो, कोलंबा लिविया यानी कि blue rock pigeon, and chameleon. Chameleon तो रेप्टाइल्स में आता है। कॉर्वस और कोलंबा ये दोनों तो आते हैं बर्ड्स के अंदर, जबकि ये किस में आ रहा है, ये रेप्टाइल्स का मेंबर है, यानी सेकंड ऑप्शन नहीं हो सकता। थर्ड ऑप्शन की बात करें, सिटिकुला, स्ट्रुथियो एंड कैनिस, ये दोनों तो बर्ड है, ये दोनों बर्ड है, पर कैनिस, कैनिस किसको अपन बोलते हैं, डॉग को। कैनिस किसको बोलते हैं, डॉग को। तो ये तो मैमल्स है, यानी ये भी नहीं हो सकता। ये दोनों बर्ड्स हैं, ये मैमल्स है, ये भी नहीं आएगा। Fourth option Felis, Macaca and Ichthyophis. Felis यानी कैट, मकाका मंकी और इक्थियोफिस। इक्थियोफिस ये तो एम्फीबिया है, इक्थियोफिस तो क्या है, एम्फीबिया, तो एम्फीबिया है ये तो, यानी ये भी रॉन्ग हो गया, सेम क्लास वाले नहीं है। तो सेम क्लास वाले कौन से रहेंगे, हेमिडेक्टाइलस, टेस्टिडो और बुंगेरुस, ये एक ही क्लास में आ रहे हैं। तो सेवनटीन का आंसर क्या होना चाहिए, आंसर होना चाहिए वन। क्लियर बच्चों आप? Next question number 18। Question number 18 की जब बात करें, given below are the two statements. Okay, दो कथन दिए गए हैं, कथन वन और कथन टू, स्टेटमेंट वन एंड टू। सबसे पहले हम देखते हैं स्टेटमेंट वन का। Statement one, cells of epithelial tissue are compactly packed with large intercellular matrix. उपकला उत्तक की कोशिकाएं बहुत सघनता से जुड़ी रहती हैं जो अत्यधिक अंतःकोशिकीय आधात्री रखती हैं। तो epithelial cells, epithelial tissue are compactly packed with large intercellular matrix. नहीं, एनसीईआरटी की लाइन है, लार्ज की जगह क्या आना चाहिए? Little intercellular matrix. Epithelial cells compactly arrange होती हैं विथ लिटिल इंटरसेलुलर मैट्रिक्स। तो लार्ज की वजह से ये ऑप्शन स्टेटमेंट वन गलत हो जाएगा। ठीक है, स्टेटमेंट टू देखते हैं, compound epithelium has a limited role in secretion and absorption. संयुक्त उपकला की स्रावण एवं अवशोषक में सीमित भूमिका होती है, बिल्कुल ठीक है, बहुत कम रोल होता है कंपाउंड एपिथेलियम का सिक्रीशन और एब्जॉर्प्शन के अंदर। तो स्टेटमेंट टू तो करेक्ट है यहां पर। तो हम यहां कहेंगे स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट है और टू करेक्ट है। तो इसके लिए कौन सा ऑप्शन रहेगा? देखिए statement one is incorrect and statement two is correct, यानी कि जो थर्ड वाला ऑप्शन है ये सही होना चाहिए। फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत क्यों हुआ ये समझ गए, लार्ज आ गया, लार्ज इंटरसेलुलर मैट्रिक्स, उसकी जगह क्या आना चाहिए था? स्मॉल इंटरसेलुलर मैट्रिक्स, उसकी वजह से वो गलत हो गया। स्टेटमेंट टू ये तो सही है, कंपाउंड एपिथेलियम का लिमिटेड रोल होता है सिक्रीशन और एब्जॉर्प्शन में, ये बिल्कुल सही है। तो हम कहेंगे statement one is incorrect but statement two is correct, answer रहेगा third. Clear? Okay, next question number 19 की बात करें, given below are the two statements. Okay, दो कथन दिए गए हैं, इनको देखते हैं। Statement one, cockroach eyes consist of several ommatidia, so they receive several images of an object. COCKROACH की आंखें बहुत से ओमेटिडिया से मिलकर बनी होती हैं, जिस कारण उसकी आंखों में बहुत से प्रतिबिंब बनते हैं। बिल्कुल सही। Each eye of the cockroach consist of 2000 ommatidia. बहुत सारे ओमेटिडिया से मिलकर आईज बनी होती है, तो उसमें बहुत सारे इमेजेस बन जाती हैं। तो स्टेटमेंट वन तो यहाँ पर सही है। COCKROACH eye consist of several ommatidia, बिल्कुल सही है। And they receive several images of object, इतनी सारे ऑब्जेक्ट बनते हैं यहाँ पर, बिल्कुल सही है। Statement two, mosaic vision present in cockroach with more sensitive but less resolution. COCKROACH में मोज़ेक दृष्टि पाई जाती है जिसकी सुग्राहिता अधिक होती है परंतु विभेदन बहुत कम होता है। बिल्कुल सही बात है। COCKROACH को, COCKROACH के अंदर विजन होता है, मोज़ेक विजन होता है, एंड COCKROACH की जो आइस है they are more sensitive but less resolution, NCERT की लाइन है, ये अपने को पता होना चाहिए। COCKROACH with more sensitive and less resolution, okay, यानी स्टेटमेंट 2 करेक्ट है। स्टेटमेंट 1 और स्टेटमेंट 2 दोनों ही करेक्ट है यहाँ पर, तो इसके लिए ऑप्शन क्या रहना चाहिए? देखिए both statement 1 and statement 2 are correct, यानी कि फोर्थ वाला जो ऑप्शन है वो सही होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर रहेगा 4। क्लियर? क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 की जब बात करें, देखिएगा given below are two statement, नीचे दो कथन दिए गए हैं, इसके बारे में बात करनी है। Statement 1, amphibians are Gnathostomata and also include in the vertebrate. Amphibia Gnathostomata में इंक्लूड है, बिल्कुल सही है। एम्फीबिया के अंदर जॉ प्रेजेंट होते हैं, ग्नेथोस्टोमेटा है। And include in the vertebrates, बिल्कुल वर्टिब्रेट भी है ये, because notochord are replaced by the vertebral column, notochord are replaced by the vertebral column. तो हम कहेंगे स्टेटमेंट 1 बिल्कुल सही है। एम्फीबिया ग्नेथोस्टोमेटा वाले होते हैं, जबड़े वाले होते हैं, और इन्हें वर्टिब्रेट में इंक्लूड किया गया है। नोटोकॉर्ड रिप्लेस हो गई किससे? वर्टिब्रल कॉलम से, यानी स्टेटमेंट 1 करेक्ट। स्टेटमेंट 2, amphibians have a jaw and notochord are replaced by the vertebral column, यह भी अपन बात कर ही रहे थे। तो स्टेटमेंट 2 जो है, एम्फीबियंस के अंदर जॉ प्रेजेंट होते हैं, सही है। नोटोकॉर्ड रिप्लेस हो गई किससे? वर्टिब्रल कॉलम से, यह भी सही है। स्टेटमेंट 1 एंड स्टेटमेंट 2 बोथ आर करेक्ट। तो जब स्टेटमेंट 1 और 2 बोथ दोनों ही करेक्ट होते हैं तो आंसर क्या जाएगा? देखिए both statement 1 and 2 are correct, answer जाएगा 4। तो 20 का आंसर क्या रहेगा? 4। क्लियर बच्चों बात? तो बच्चों उम्मीद है T20 सीरीज के इस एपिसोड को आपने अच्छे से सुना होगा और हमें पूरा विश्वास है कि अपकमिंग एग्जाम में ये T20 सीरीज के एपिसोड आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेंगे। नेक्स्ट टॉपिक की जो सीरीज़ है वो भी आपको आगे अवेलेबल होती रहेंगी। So wish you all the best.